रिसेंटली हमारे प्रधानमंत्री Shri Narendra Modi ji Papua New Guinea गए और वहां पे उनका वेलकम खुद वहां के प्रधानमंत्री ने किया और उन्होंने, यानी कि जो Papua New Guinea के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने हमारे प्रधानमंत्री के पांव छू के उनको ग्रीट किया। अब ये क्या सिग्निफिकेंस दिखा रहा है? ये ये दिखा रहा है कि आज की डेट में भारत की इंपॉर्टेंस कितनी ज्यादा हो चुकी है when it comes to global order. हमारे प्रधानमंत्री FIPIC की समिट को अटेंड करने के लिए Papua New Guinea गए थे और इसी समिट के दौरान Papua New Guinea के प्रधानमंत्री ने यह कोट किया कि on the behalf of all the Pacific Ocean nations we consider India as the leader of the global south. Hello everyone, this is Rishabh Singh and I welcome you all on StudyIQ PCS platform. और आज हम डिस्कस करेंगे कि ये जो FIPIC की समिट है वहां पे क्यों ऐसा पोर्ट्रे किया गया या ऐसा बोला गया कि भारत को हम एज ए लीडर कंसीडर करते हैं of global south. Global south क्या है, ग्लोबल नॉर्थ क्या है, किस तरीके से एक रेस लगी हुई है India और चाइना के बीच में to be the leader of the global south, और कैसे ये जो समय, ये जो विजिट है हमारे प्रधानमंत्री की Pacific Ocean नेशंस में, ये किस तरीके से एक जरूरी है और क्यों Pacific Ocean जो है वो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है भारत के लिए, ये सारी चीजें आज हम इस एक वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। तो ये पहले तो ये पिक्चर देखो, ये पिक्चर, ये पिक्चर ये शो कर रही है कि आज की डेट में भारत की क्या इंपॉर्टेंस है। ये सिर्फ आ, हमारे प्रधानमंत्री की रिस्पेक्ट तो कर ही रहे हैं Papua न्यू, Papua New Guinea के प्रधानमंत्री। ये पिक्चर, ये जेस्चर ये भी दिखा रहा है कि कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस है भारत की इस ग्लोबल ऑर्डर में, क्योंकि अगर हम इस डेकेड की बात करें तो इस डेकेड की शुरुआत से ही कोविड नाइनटीन, क्लाइमेट चेंज, तमाम तरह की दुविधाएं आ रही हैं। इसी वजह से जो भारत की इंपॉर्टेंस है आज की डेट में वो काफी ज्यादा, वो उसका जो, उसका जो इंपॉर्टेंस है वो काफी ज्यादा क्रूशियल हो गया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो हमारे प्रधानमंत्री हैं Modi जी, वहां पे Papua New Guinea क्यों गए, वो इस वजह से गए क्योंकि वहां पे FIPIC की समिट को अटेंड करना था, ठीक है, FIPIC की समिट को अटेंड करना था। ये आपका जितने भी Pacific Ocean नेशंस हैं, ठीक है, जितने भी आपके Pacific Ocean में, जितने भी आपके Pacific Ocean में जितने भी आपके आइलैंड देश हैं, जितने भी आपके आइलैंड देश हैं, उनके बीच में ये समिट था। और इसी समिट में ही, इसी समिट में ही <clears throat> जो Papua New Guinea के प्रधानमंत्री, उन्होंने ये कहा कि on the behalf of all the Pacific Ocean nations we consider India as the global leader of the global south. अब देखो, अगर हम Pacific Ocean की बात, Pacific Ocean नेशंस, नेशंस की बात करें तो ये आपका मैप है। ये तीन सेक्टर्स या तीन सेक्शंस में बटा हुआ है। पहला आपका पॉलिनेशिया है, ठीक है, दूसरा आपका माइक्रोनेशिया है और तीसरा आपका मेलानेशिया है, ठीक है, मेलानेशिया। अब अगर हम सेकेंड वर्ल्ड वॉर की तरफ जाएं, यानी कि नाइनटीन फोर्टी, 1945 की अगर हम बात करें, तो वहां इस रीजन में, ठीक है, उस दौरान जापान और यूएस की बहुत ज्यादा यहां पे फाइट हुई थी, ठीक है, जापान और यूएस की, क्योंकि आपको पता होगा, अगर आपने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में थोड़ा बहुत भी जानकारी रखी होगी तो आपको पता होगा कि जापान का एक टाइम पे बहुत ज्यादा प्रेजेंस हो गया था Pacific Ocean में। फिर इस प्रेजेंस को काउंटर करने के लिए जब पर्ल हार्बर हो गया था, जब पर्ल हार्बर पे अटैक कर दिया था जापान ने, और जब यूएसए की ऑफिशियल एंट्री हुई थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, तो इस रीजन में यूएसए ने फिर जो जापान की डोमिनेंस है उसे कम करना शुरू किया। इस वजह से ये जो Pacific Ocean है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया, तो जितने भी ये Pacific Ocean के नेशंस हैं, जितने भी यहाँ पे आइलैंड नेशंस हैं इंक्लूडिंग ऑस्ट्रेलिया, इनका मानना यह था कि ये इनका एक ज्योग्राफी अलग है, ठीक है, दुनिया, दुनिया से अलग थलग है, तो इन पे बहुत ज्यादा कुछ ऐसी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। पर रिसेंटली क्या हो रहा है, रिसेंटली चाइना का जो प्रेजेंस है, रिसेंटली चाइना का जो प्रेजेंस है वो इस, इस रीजन में बढ़ रहा है, वो इस रीजन में बढ़ रहा है। कैसे बढ़ रहा है? जैसे सोलोमन आइलैंड्स, अभी रिसेंटली सोलोमन आइलैंड्स के साथ चाइना ने पैक्ट साइन किया है, ठीक है, चाइना ने पैक्ट साइन किया है और कई सारे फंड्स, ठीक है, इस एग्रीमेंट में ये साइन हुआ है कि कई सारे जो फंड्स हैं, पैसे जो हैं चाइना की तरफ से वो सोलोमन आइलैंड्स में जाएंगे। साथ ही साथ सोलोमन आइलैंड्स में अगर कुछ भी ऐसा सिक्योरिटी इश्यूज हो रहा है तो चाइना अपनी सिक्योरिटी ट्रूप्स भी वो सोलोमन आइलैंड्स में रख सकता है। अब ये चीज ऑस्ट्रेलिया को नहीं पसंद आई, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ये नहीं चाहेगा कि सोलोमन आइलैंड्स जो कि ऑस्ट्रेलिया के इतने ज्यादा करीब है वहां पे चाइनीज ट्रूप्स जो है वो आके, आके यहां पे स्टे करे। इस वजह से, इस वजह से, इस वजह से ऑस्ट्रेलिया जो है, ऑस्ट्रेलिया जो है, आपने सुना होगा ऑकस के बारे में, ठीक है, आपके, आपने सुना होगा ऑकस के बारे में, ठीक है, ऑकस के बारे में आपको बताना ऑकस में कौन-कौन से देश हैं, ठीक है। ऑकस इसी वजह से ऑस्ट्रेलिया आया है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को यह लग रहा है कि अगर ऑस्ट्रेलिया अपनी नेवी को स्ट्रांग नहीं करेगा, नेवल पावर नहीं बनेगा, तो ऑब्वियस सी बात है चाइना को इस रीजन में काउंटर नहीं कर पाएगा। तो इस वजह से ये जो समिट है हमारे प्रधानमंत्री की, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम Pacific Ocean, ठीक है, अगर हम Pacific Ocean में जितने भी ये छोटे-छोटे देश हैं, जितने भी ये छोटे-छोटे देश हैं, अगर इनका इन्फ्लुएंस चाइना पे आ जाएगा, ठीक है, अगर चाइना यहां पे सक्सेसफुली अपना इन्फ्लुएंस क्रिएट कर लेता है तो डिप्लोमेटिकली ये India के लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये जितना भी रीजन है, जितने भी यहाँ पे आइलैंड्स है ना, ये रिसोर्स रिच आइलैंड है, ठीक है, ये रिसोर्स रिच आइलैंड है, ये रिसोर्स रिच आइलैंड है। इस वजह से, इस वजह से चाइना ये चाहता है कि ये जितने भी छोटे-छोटे आइलैंड देश हैं, अगर इन पे चाइना अपना इन्फ्लुएंस वो अगर बना लेगा तो क्या होगा, जितने भी ईईजेड, ठीक है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स हैं, जितने भी के, जितने भी इन आइलैंड नेशंस के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स हैं, उनसे फिर चाइना क्या कर सकता है, रिसोर्सेस को एक्सप्लॉइट कर सकता है, ठीक है, रिसोर्सेस को एक्सप्लॉइट कर सकता है। अगर हम ईईजेड की बात करें, ठीक है, ईईजेड की बात करें तो आपका 200 नॉटिकल माइल्स तक वो आपका परमिशन रहता है कि जो भी आइलैंड है, ठीक है, कोई भी देश है, उसके 200 नॉटिकल माइल्स तक जितने भी जितने भी आपके ओशियन रिसोर्सेज हैं या मरीन मरीन रिसोर्सेज हैं, उसको वो देश यूज कर सकता है या यूटिलाइज कर सकता है। तो इस वजह से ये जो रीजन है पूरा, ये काफी ज्यादा रिसोर्स रिच है, लोकेशन काफी ज्यादा स्ट्रेटेजिक है। इस वजह से चाइना जो है वो अपना इस रीजन में अपना प्रेजेंस जो है वो बनाना चाहता है और इसी को काउंटर करने के लिए India भी, इसी को काउंटर करने के लिए India भी इन सभी देशों से एक पॉजिटिव, एक हेल्दी रिलेशन जो है वो बनाना चाहता है। और ये जो समिट हुई एफ I P I C की, ठीक है, एफ I P I C की जो समिट हुई, वहां पे वहां पे जो Papua New Guinea है उनके प्रधानमंत्री उन्होंने ये कहा कि we consider India as the leader of the global south and we'll rally behind India, ठीक है, and we'll rally behind India. अब ये चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है India के लिए, ठीक है, क्योंकि अगर हम बात करें, पहले तो समझो कि Global South और ग्लोबल नॉर्थ है क्या। देखो नाइनटीन एटीज में क्या हुआ, ठीक है, नाइनटीन एटीज में क्या हुआ कि दुनिया के देशों को डिवाइड किया गया, ठीक है, दुनिया के देशों को डिवाइड किया गया। कैसे डिवाइड किया गया? दुनिया के देशों को डिवाइड किया गया, कैसे डिवाइड किया गया? एक तरफ ग्लोबल नॉर्थ, ठीक है, दूसरी तरफ आपका Global South. अब ये जो डिवीजन है ना, ये ज्योग्राफिकली डिवीजन नहीं है, ठीक है, ज्योग्राफिकली डिवीजन नहीं है। क्यों? ये डिवीजन है ऑन the basis of कि जो कंट्रीज, जो कंट्रीज रिच हैं, ठीक है, जिनके पास पैसा है या जिनके पास और, ठीक है, यानी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, <clears throat> पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, वो जितने भी देश होंगे वो आपका ग्लोबल नॉर्थ का पार्ट होंगे, जैसे कि यूएसए हो गया, ठीक है, यूरोप के सभी रीजन हो गए, तो ये हो गए आपके ग्लोबल नॉर्थ के पार्ट। यानी कि आ, कहने को कि जिनके, जिन देशों के पास पैसा है, जिन देशों में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, वो आपके ग्लोबल नॉर्थ के पार्ट हैं। वहीं अगर हम Global South की बात करें, वहीं अगर हम Global South की बात करें, Global South की बात करें, तो जिन देशों के पास उतने ज्यादा रिसोर्सेज है, उतने ज्यादा पैसा नहीं है या उनके यहां पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, तो उन सभी को Global South में रखा गया है। फिर से समझ लो, जो ग्लोबल नॉर्थ है और जो Global South है, ये आपका on the basis of geography divide नहीं किया गया है, या तो उन देशों के पास ज्यादा पैसा है और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है तो उनको ग्लोबल नॉर्थ में कंसीडर किया जाएगा, ग्लोबल नॉर्थ का पार्ट माना जाएगा। और उन देश, और उन देश जहां पे पैसे नहीं है और या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, उनको, उनको Global South में या Global South का पार्ट बनाया जाएगा। इसी वजह से आप देखोगे यूएसए हो गया, ठीक है, इधर यूरोप हो गया, इवन रशिया हो गया, ठीक है, ये जितने भी ब्लू शेडेड है, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ठीक है, जापान हो गया, जितने भी ब्लू शेडेड रीजन, क्योंकि भाई ऑस्ट्रेलिया तो साउथ में है, तो इस वजह से ज्योग्राफिकली ये डिवीजन नहीं किया गया, ठीक है। अमेरिका, यूएसए हो गया, फिर आपका रशिया हो गया, यूरोप हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, जापान हो गया, ये सभी क्या हैं, ये सभी आपके ग्लोबल नॉर्थ का पार्ट बनाते हैं।
ये आपके सभी देश ग्लोबल नॉर्थ में। वहीं अगर हम Global South में देखें, ठीक है, वहां पे भारत है, चाइना है, ठीक है, India भी है और साथ ही साथ चाइना भी है। इस वजह से, इस वजह से एक रेस लगी है India और चाइना के बीच में कि भाई कौन सा, इन दोनों में कौन सा वो देश होगा जो लीडर की तरह पोर्ट्रे कर सकता है as the leader of global south. क्योंकि Global South की अगर हम बात करें तो Global South में बहुत सालों से एक लीडर की खोज की जा रही है जो इन सभी जो Global South के देश हैं उनकी आवाज पहुंचा सके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में, ठीक है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में। साथ ही साथ जितने भी ग्लोबल नॉर्थ देश हैं, जितने भी ग्लोबल नॉर्थ देश हैं या कंट्रीज हैं, वहां तक उन सभी जो Global South में देश हैं उनकी आवाज पहुंचाई जा सके। इसी वजह से मिडिल ईस्ट, आप लोग के दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि मिडिल ईस्ट की, अगर हम मिडिल ईस्ट की बात करें तो भाई वहां पे तो अच्छा खासा पैसा है, ठीक है, तो उनको क्यों Global South में रखा गया है? उनको इस वजह से रखा गया है क्योंकि वहां पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, वहां पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, क्योंकि जो, अ, ग्लोबल नॉर्थ है, जो ग्लोबल नॉर्थ है उनका यह मानना है कि जिस देश में प्रॉपर डेमोक्रेसी है वहां पे एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होती है, क्योंकि वहां पे किसी भी तरीके का रेवोल्यूशन नहीं होता है, ठीक है, चांसेस कम रहते हैं, क्योंकि अगर कोई लीडर नहीं पसंद है तो देश की जनता वोट देके उस लीडर को हटा के दूसरी, दूसरे लीडर को रख सकती है। तो इस वजह से वहां पे, वहां पे देश टूटने के चांसेस नहीं रहते हैं, ठीक है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रहती है। इस वजह से दोनों कंडीशन फुलफिल होगी, उसके बाद ही ग्लोबल नॉर्थ जो है वो उसका पार्ट बनाया जाएगा। तो इस वजह से बहुत टाइम से, ठीक है, बहुत टाइम से जो ग्लोबल जो Global South है वो लोग एक लीडर को ढूंढ रहे हैं, और इस वजह से चाइना और, अ, India में ये रेस हो रही है कि कौन Global South का लीडर बन सकता है। इस वजह से चाइना जो है वो अपना प्रेजेंस बढ़ाना चाहता है Pacific Ocean में जितने भी आइलैंड नेशंस हैं, और इसी को काउंटर करने के लिए जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उन्होंने ये, अ, Papua New Guinea में विजिट किया और वहां पे, अ, जितने भी इश्यूज हैं, जो कंसर्न्स हैं आपके Pacific Ocean नेशंस के, उनको एड्रेस किया। और इसी वजह से जितने भी वहां पे जो Papua New Guinea के प्रधानमंत्री उन्होंने ये कहा कि on the behalf of all the Pacific Ocean nation we consider India as the global, as the leader of the global south. अब आपका ये कहना होगा कि ठीक है, अगर, आ, सिर्फ Pacific Ocean के जो आइलैंड्स नेशन है वही कह रहे हैं ना, वही उन्हीं का मानना है कि India जो है वो लीडर है एज Global South. आ, ऐसे तो अमेरिका भी है, ठीक है, अफ्रीका में बहुत सारे देश हैं, साउथ अमेरिका में बहुत सारे देश हैं, जब तक ये सब नहीं मानेंगे तब तक भारत जो है वो एज लीडर नहीं कंसीडर किया जाएगा। तो अगर मैं बात करूं, ठीक है, अगर मैं बात करूं तो अफ्रीका में भी और साउथ अमेरिका में भी बहुत से ऐसे देश हैं जिनका यह मानना है कि India एक बेटर ऑप्शन है, India एक बेटर ऑप्शन है लीडर के लिए देन चाइना। अब ऐसा क्यों समझो भाई, India के रिलेशंस जो Global North में है, ठीक है, जो Global North के देश है उनसे भी अच्छे हैं, ठीक है, जी सेवन से भी अच्छे रिलेशंस हैं, ठीक है। वहीं अगर हम चाइना की बात करें तो चाइना के जी सेवन कंट्रीज से रिलेशंस पूरी तरीके से खराब हो चुके हैं और एक India की सॉफ्ट पावर की इमेज है जो आपकी चाइना की नहीं है। चाइना से लोग उधार, ठीक है, चाइना से जो भी देश उधार ले रहा है उसके जो उसका रिपरकशन आ रहा है वो अच्छा नहीं आ रहा, चाहे श्रीलंका की बात कर लें, चाहे पाकिस्तान की बात कर लें। तो ये चीज साउथ अमेरिका, अफ्रीका कॉन्टिनेंट के देशों के अंदर भी है कि भाई अगर चाइना जो है, चाइना अगर लीडर बनेगा तो वो एक ये कॉन्सिक्वेंसेस करा सकता है कि Global North और Global South के बीच में लड़ाई हो जाए। वहीं अगर हम अफ्रीका के कॉन्टिनेंट, अफ्रीका के देशों या साउथ अमेरिका के देशों की बात करें तो उनका मानना यह है कि भाई हमें लड़ाई नहीं करनी है, हमें Global North के जो देश हैं उनसे बातचीत करनी है और जो हमारे देश में प्रॉब्लम है गरीबी का, हेल्थ का, शिक्षा का, उसे रिजॉल्व करना है। और ये चीज में भारत एक ज्यादा अच्छा ऑप्शन है कंपेयर टू चाइना, क्योंकि भाई India के Global North के देशों से भी अच्छे रिलेशन है, चाहे वो यूएसए हो जाए, चाहे वो यूरोप हो जाए, चाहे वो जापान हो जाए, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो जाए। और वहीं साथ ही साथ जितने भी जी सेवन के देश हैं, ठीक है, जी सेवन कंट्रीज हैं, उनसे भी भारत के एक अच्छे रिलेशन हैं। तो आने वाले समय में ये, ठीक है, आने वाले समय में ये एक रेस रहेगी, ठीक है, जहां पे आपको देखने को मिलेगा कि कहीं अफ्रीका में कभी चाइना आगे हो गया, कहीं साउथ अमेरिका में भारत आगे हो गया, Pacific Ocean में कहीं पे चाइना आगे हो गया, भारत आगे हो गया। But in the long run, in the long run आप यही देखोगे कि जितने भी ये देश हैं, जितने भी ये Global South के देश हैं, वो India को ही कंसीडर करेंगे एज देयर लीडर, क्योंकि भाई उनको लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, उनको अपने देश के प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करना है, उनको अपने देश के प्रॉब्लम्स को Global North देश या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, यूनाइटेड नेशंस, वहां तक बात पहुंचानी है, और वो भारत ज्यादा अच्छे से कर सकता है कंपेयर टू चाइना। अब F, F I P I C के बारे में जान लो कि ये इसकी शुरुआत आपकी टू थाउजेंड फोर्टीन में हुई थी, ठीक है, 2014 में हुई थी, और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस वजह से जो हमारे प्रधानमंत्री जब इस एफ आई पी आई सी की समिट को अटेंड करने गए तो उन्होंने बोला कि जितने भी, अ, स्मॉल आइलैंड नेशंस हैं, जितने भी आपके स्मॉल आइलैंड नेशंस हैं Pacific Ocean में, उनको वो एक, अ, स्मॉल आइलैंड नेशन नहीं कंसीडर करते हैं, बल्कि एक लार्ज, एक लार्ज ओशन कंट्रीज की तरह ट्रीट करते हैं। और जो भी समस्याएं, जो भी समस्याएं Pacific Ocean के नेशंस में हैं, ठीक है, Pacific Ocean के रीजन में जितने भी देश हैं, जो भी इनकी समस्याएं हैं, इन्हें रिजॉल्व करना चाहिए, ठीक है, इन्हें रिजॉल्व करना है। और ये एक कंसर्निंग, ये एक आपका कंसर्निंग इशू है। वहीं अगर हम एफ आई पी आई सी की बात करें तो इसमें आपके इस ये सभी आइलैंड्स हैं, ठीक है, थर्टीन फोर्टीन आइलैंड्स हैं, आपको इसको नाम नहीं याद रखना है, ठीक है, बस ये आपको समझना है, क्योंकि आप जब मेंस में आंसर लिखोगे तो आपको इस तरह के कुछ कुछ आइलैंड्स के आप नाम लिख सकते हो, बट रादर देन नाम रटने से वो जो एनालिसिस है जो मैंने आपको बताई वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो भारत के लिए पैसिफिक आइलैंड या जो Pacific Ocean है, ठीक है, ये जो Pacific Ocean का रीजन है, ये क्यों इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है? सबसे पहले तो मैंने आपको बताया है स्ट्रेटेजिक लोकेशन, ठीक है। अगर बात करें हम <clears throat> इन सभी नेशंस की, इन सभी छोटे छोटे आइलैंड नेशंस की, इनकी लोकेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इनकी लोकेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इन सभी रीजन में, इन सभी नेशन, इन सभी आइलैंड्स में आपको रिसोर्स मिलेंगे, ठीक है, रिसोर्स रिच है। तो अगर भारत के एक अच्छे रिलेशंस या एक भारत का एक अच्छा प्रेजेंस होगा Pacific Ocean रीजन में, तो उनके जो रिसोर्सेज हैं, ठीक है, उनके जो रिसोर्सेज है वो India जो है वो यूटिलाइज कर सकता है। India को एक इतनी बड़ी मार्केट मिल जाएगी, ठीक है, इतनी बड़ी मार्केट मिल जाएगी जहां पे India अपने जो गुड्स है वो एक्सपोर्ट कर सकता है, ठीक है, एक्सपर्टीज दे सकता है। तो इस वजह से स्ट्रैटेजिक लोकेशन, तो लोकेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम में ओशियंस, ठीक है, ओशियंस एक ऐसा, आप, मैं बता रहा हूं कि ओशियंस का इंपॉर्टेंस जो है वो समय के साथ बढ़ता ही चला जाएगा। तो इस वजह से ये जितने भी आ, आ, आपके पैसिफिक ओशियंस के देश हैं, इनकी लोकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ लोकेशन के साथ साथ रिसोर्सेज यहाँ पे बहुत ज्यादा है। फिर आपका चाइना को काउंटर करने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम, क्योंकि अगर India यहां पर, India अगर Pacific Ocean में, Pacific Ocean में अपनी, अपनी प्रेजेंस या अपनी प्रेजेंस को नहीं बढ़ाएगा तो ऑब्वियसली बात है फिर चाइना यहां पर आगे निकल जाएगा और डिप्लोमेटिकली ये भारत के लिए अच्छी चीज नहीं होगी। डिप्लोमेटिकली ये आपकी भारत के लिए अच्छी चीज नहीं होगी। साथ ही साथ आपका डिप्लोमेटिक इंपॉर्टेंस, अगर इन सभी, ये जितने भी देश हैं, ये सभी अगर आपके अच्छे रिलेशंस रहेंगे भारत के साथ, भारत का यहाँ पे एक अच्छा पॉजिटिव इंफ्लुएंस रहेगा, तो जितनी भी आपकी यूएन में, ठीक है, जैसे यूनाइटेड नेशन में कोई भी, कोई भी प्रपोजल अगर रखा गया है भारत के द्वारा, ठीक है, भारत के द्वारा कोई भी प्रपोजल रखा गया है, तो ये सभी देश जो हैं, ठीक है, सभी देश जो है वो India के फेवर में वोट कर सकते हैं। सो डिप्लोमेटिकली भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर डेवलपमेंट partnerships के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और मैंने आपको बताया कि इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज भी है यहाँ पे, क्योंकि अनटैप्ड मार्केट है, ठीक है, अनटैप्ड मार्केट है। यहाँ पे India अपनी एक्सपर्टीज, अपनी टेक्नोलॉजी के थ्रू इस मार्केट को, ठीक है, इस पूरे रीजन के मार्केट को कैप्चर कर सकता है, ठीक है, इस पूरे रीजन के मार्केट को एक्सपर्ट, अ, एक्स, अ, आपका कैप्चर कर सकता है। तो इस वजह से स्ट्रेटेजिकली, रिसोर्स, डिप्लोमेटिकली और इकोनॉमिकली, इन सभी नजरियों से चार डायमेंशन की अगर बात करें, ठीक है, चार डायमेंशन आपको, आप इस तरह से आंसर भी लिख सकते हो आपका मेंस का, Pacific Ocean नेशंस, ठीक है, चार डायमेंशन बना दिया, लोकेशन, ठीक है, स्ट्रेटेजिक लोकेशन, ठीक है, फिर रिसोर्स, रिसोर्सेज, ठीक है, डिप्लोमेटिकली, ठीक है, डिप्लोमेटिक, और फिर आपका इकोनॉमिक। कभी-कभी क्या होता है ना कि आप इस तरह के पाई चार्ट्स बना सकते हो, ठीक है, पाई चार्ट से बना दोगे, एक तो आपका टाइम भी बचेगा, साथ ही साथ ये थोड़ा सा क्रिएटिव आंसर भी हो जाता है, ठीक है, ये थोड़े से क्रिएटिव आंसर्स भी हो जाते हैं। तो ये जो विजिट थी हमारे प्रधानमंत्री की, वो क्यों इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस थी, ये क्यों इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट रखती है, Global South क्या है, ग्लोबल नॉर्थ क्या है, ठीक है, किस तरीके से <coughs> Global South में लीडर बनने के लिए एक रेस है भारत और चाइना के बीच में, और क्यों जो ये Pacific Ocean है वो क्यों भारत के लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीजें आज हम इस एक वीडियो में डिस्कस कर लिए हैं। और ये आपका स्टैटिक और करंट दोनों के लिए काम आएगा, क्योंकि ये सारी चीजें जो है ना <clears throat> ये बहुत टाइम से चल रही हैं, अभी भी अभी भी उतनी ज्यादा रेलेवेंट है और आगे भी, आगे आने वाले समय में भी रेलेवेंट रहेंगी। तो ये आपका एक स्टैटिक और करंट दोनों की होलिस्टिक क्लास जो है, ठीक है, या जो कॉन्सेप्ट है वो मैंने आपको बताने की कोशिश करी। उम्मीद करता हूं आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट होगा आप अपने डाउट जो है वो कमेंट्स में पिन डाउन कर सकते हैं। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहेगा। जय हिंद, जय भारत।